हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज का हमारा विषय है लहसुन की फसल पर बुआई के समय कौन सी खाद का प्रयोग करना चाहिए, यानी Besal Dose. प्याज की फसल पर जो प्राइमरी न्यूट्रिएंट है, जो Besal Dose है, वो हमारी उपज, गुणवत्ता, क्वालिटी और कितनी अच्छी यील्ड निकलने वाली है, दिशा और दशा को तय करती है। किसी भी प्रकार की परिस्थिति में आप लहसुन की खेती कर रहे हैं, चाहो हल्की भूमि हो, थोड़ा सा लेट बुआई कर रहे हैं, अंगेती बुआई कर रहे हैं लहसुन की, यदि आप इन खादों का प्रयोग करेंगे दोस्तों तो बहुत आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। जब आप खेत की तैयारी कर रहे हों तो खासकर उत्तम जल निकास का प्रबंध होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है दोस्तों। और लहसुन की जब आप खेत की तैयारी कर रहे हों, यदि उस समय आप एक ट्रॉली गोबर की खाद और जो सबसे सस्ता होता है जिप्सम, 50 किलोग्राम जिप्सम खेत की तैयारी करते समय प्रयोग करेंगे तो लहसुन की फसल एकदम पूरी लाइफ साइकिल भर हरी भरी रहेगी, एक अच्छी आपको बढ़वार देखने के लिए मिलेगी। तो आप सल्फर की पूर्ति ज़रूर करें और सबसे सस्ते में आपको जिप्सम में मिल जाएगी। तो इस हिसाब से आपको इन बातों को फॉलो करना चाहिए। अब मेन टॉपिक के ऊपर बात करते हैं, बुआई के समय खाद यानी Besal Dose. तो जब भी आप बुआई कर रहे हों, हम आपको दो कॉम्बिनेशन के बारे में बतलाएंगे। आप तो DAP वाला कॉम्बिनेशन भी ले सकते हैं या फिर NPK 12 32 16 वाला भी कॉम्बिनेशन ले सकते हैं। सबसे जो फर्स्ट कॉम्बिनेशन है, DAP di ammonium phosphate 18 46 50 kilogram, MOP muriate of potash 60% वाली 30 किलोग्राम, बेंटोनाइट सल्फर आपको 10 किलोग्राम लेना है। ध्यान रखिए, DAP के साथ आपको जो सल्फर है उसको मिक्स नहीं करना है, सल्फर को आप अलग से डलवा दीजिए खेत में। बाकी DAP, MOP। और आपने देखा होगा कि कहीं-कहीं पर दीमक की समस्या या फिर वाइट ग्रब की समस्या देखने के लिए मिलती है, तो इसके लिए रीजेंट या फिर कार्बोफ्यूरान, कार्बोफ्यूरान 3% सीजी फॉर्म में जो आता है 5 किलोग्राम। और यूरिया खाद, अब काफ़ी किसान भाई कहेंगे कि यूरिया कौन बुआई के समय प्रयोग करता है। यदि आप बुआई के समय मात्र 15 किलोग्राम इस कॉम्बिनेशन के साथ यूरिया का प्रयोग करेंगे तो जो वनस्पतिक बढ़वार है, प्रकाश संश्लेषण क्रिया वो तेज होगी और हमारी फसल में एक बहुत अच्छी स्टार्टिंग से ही हरी भरी फसल रहेगी, पीलापन की समस्या नहीं आएगी और बहुत अच्छे रिजल्ट देखने के लिए मिलते हैं। तो बुआई के समय केवल और केवल 15 किलोग्राम यूरिया इस कॉम्बिनेशन के साथ मिक्स करके प्रयोग आपको करना चाहिए। सल्फर, बेंटोनाइट सल्फर जो दाल की तरह सल्फर आती है, उसका प्रयोग करना है 10 किलोग्राम। तो इस हिसाब से Besal Dose जो पहला कॉम्बिनेशन था, अब आप चाहें तो DAP की बजाय NPK 12 32 16 वाला कॉम्बिनेशन ले सकते हैं। तो आइए उसके बारे में बात करते हैं। सेकंड जो कॉम्बिनेशन है, दोनों में से कोई एक कॉम्बिनेशन लेना है, NPK 12 32 16 75 kilogram, SSP powder form वाली खाद जो सिंगल सुपर फास्फेट खाद आती है, आपको लेना है 50 किलोग्राम, बेंटोनाइट सल्फर 10 किलो, रीजेंट GR 5 kilo. बुआई के समय प्रयोग करें।
लेकिन जो DAP वाला कॉम्बिनेशन बतलाया था वो ज़्यादा कारगर हमारे हिसाब से, उसका रिजल्ट बहुत अच्छा मिला है। तो DAP वाला भी ले सकते हैं या फिर NPK 12 32 16 वाला भी कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है। तो इस हिसाब से दोस्तों आप Besal Dose जो प्राइमरी न्यूट्रिएंट है, बहुत अच्छी उपज आप चाहते हैं, एक्सपोर्ट क्वालिटी का लहसुन की आप खेती कर रहे हैं कि एक्सपोर्ट में जब आप माल भेजें तो बहुत अच्छे आपको बाज़ार भाव मिलें, तो इन खादों का प्रयोग आपको ज़रूर करना चाहिए। बाकी उन्नतशील जो किस्में हैं, ऊटी लहसुन को आप लगा सकते हैं, G2 variety को लगा सकते हैं, deshi lehsun को लगा सकते हैं, agrifound white को आप लगा सकते हैं, जी दो सौ बयासी लहसुन को आप लगा सकते हैं। यह वेस्ट किस्में हैं। जो भी आप वैरायटी लगा रहे हैं उनको उपचारित ज़रूर करें, यानी आप उपचारित करेंगे दोस्तों, यानी सीड्स ट्रीटमेंट, बीज उपचार करने से बहुत अच्छी बढ़वार देखने के लिए मिलती हैं। वैसे भी फफूंदी जनित, फंगस जनित बीमारियां लहसुन की फसल पर बहुत ज़्यादा आती हैं। तो लहसुन की फसल पर यदि आप बीज उपचार करेंगे तो अंकुरण, जर्मिनेशन, डंपिंग ऑफ की समस्या नहीं आएगी और बहुत अच्छे से जड़ों का विकास होगा। जड़ें जो रेशेदार जड़ें हैं उनका ज़्यादा से ज़्यादा डेवलप होता है। और जीरो दिन से लेकर पैंतालीस दिन तक अंकुरण के बाद जो सूट्स और रूट के बीच में जो फंगस लग जाते हैं वहाँ पर भी काफ़ी अच्छा प्रोटेक्शन देखने के लिए मिलेगा। बीज उपचार आप दो फंगिसाइड से कर सकते हैं, BASF कंपनी की झेलोरा फंगिसाइड से या फिर बायर कंपनी की एवर गोल्ड एक्सटेंट जो फंगिसाइड आती है, इन दोनों में से उपचारित कर सकते हैं। दो से लेकर दो ढाई एम एल प्रति किलोग्राम की दर से बीज उपचार आपको करना चाहिए। एक एकड़ में 150 से 200 ग्राम सीड्स की रिक्वायरमेंट पड़ेगी। तो इस हिसाब से आपको लहसुन की खेती करनी चाहिए। और जब भी आप लहसुन की खेती कर रहे हों तो Besal Dose पर विशेष तरीके से, विशेष प्रकार से आपको सावधानी बरतनी चाहिए। पोषक तत्वों की पूर्ति करेंगे और जो हमने डोज बतलाया है वो प्रति एकड़ की दर से जानकारी साझा की है। और लहसुन खेती करने का जो सही समय है वो है मध्य अक्टूबर से मध्य नवंबर के बीच में आपको हर हालत में बुआई कर देनी चाहिए। तो इस हिसाब से खेत की तैयारी, उत्तम जल निकास का प्रबंध होना चाहिए और मिट्टी जितनी ज़्यादा भुरभुरी होगी उतना ही अच्छा जमाव देखने के लिए मिलने वाला है। अब जो अगली वीडियो है, आपको अगले टॉपिक पर, अगली जो चैप्टर पर नई नई वीडियो के माध्यम से जानकारी साझा करेंगे कि बुआई के समय कौन सी खाद का आपको प्रयोग करना है, पहली खाद पर कौन कौन सी खादों का आपको समावेश करना चाहिए। इस हिसाब से आपको जानकारी अगली वीडियो पर दी जाएगी ताकि आप अपनी लहसुन की फसल पर पहली खाद पर ज़रूरत के हिसाब से न्यूट्रिशन की पूर्ति करके अच्छी पैदावार निकाल सकें। यदि आपको यह वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें। धन्यवाद।